Good morning students, how are you बेटा? आई होप आप स्वस्थ होंगे। आज बेटा हम पॉलिटिकल साइंस में स्थानीय शासन चैप्टर एट के ऊपर जो है चर्चा करेंगे। तो बेटा भारत में जो है क्या लोकतंत्र शासन प्रणाली है, और लोकतंत्र शासन प्रणाली होने के कारण भारत में जो है सत्ता का जो है सत्ता का विकेंद्रीकरण किया गया है। और सत्ता का विकेंद्रीकरण क्या होता है बेटा? सत्ता को भिन्न भिन्न जो स्तर में जो है बांटना। जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पर केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार। तो बेटा केंद्र सरकार जो कि पूरे संघ या पूरे देश में जो है शासन चलाते हैं, जबकि राज्य सरकार है बेटा वो प्रांतीय या राज्य स्तर पर जो है काम करती है। और तीसरे जो स्तर की जो सरकार है वो स्थानीय सरकार होती है बेटा, जो कि हम देखते हैं स्थानीय सरकार के अंतर्गत ग्राम पंचायत, स्थानीय सरकार के अंतर्गत बेटा ग्राम पंचायत, पंचायत समिति। और जिला परिषद। मतलब स्थानीय सरकार के जो है को भी तीन स्तरों पर बांटा गया है, त्रिस्तरीय है व्यवस्था की गई है। ग्राम पंचायत मतलब गाँव के स्तर पर जो है ग्राम पंचायत, ब्लॉक के स्तर पर पंचायत समिति और जिला के स्तर पर जिला परिषद बेटा। इस प्रकार की व्यवस्था की गई है।
स्थानीय शासन देश की ग्राम पंचायत तथा खंड स्तर पर कार्य करने वाली शासन प्रणाली को हम क्या कहेंगे बेटा? स्थानीय शासन। तो हम यहाँ पर बताते हैं बेटा, जैसे ग्राम के स्तर पर या ब्लॉक के स्तर पर या जिला के स्तर पर जो कार्य करती है उस स्तर को क्या कहेंगे हम? स्थानीय शासन। इसको प्राय हम सामुदायिक सरकार भी कह सकते हैं। दूसरे शब्दों में गांव और जिला स्तर के शासन को हम क्या कहेंगे? स्थानीय शासन। उदाहरण के तौर पर हमने अभी जैसे बताया, गांव के स्तर पर बेटा ग्राम सभा या ग्राम पंचायत, ब्लॉक के स्तर पर ब्लॉक समिति और जिला के स्तर पर जिला परिषद। क्लियर बेटा? तो प्यारे बच्चों, हम आपको बता दें स्थानीय शासन को जो संवैधानिक रूप से संवैधानिक रूप से कब दर्जा दिया गया बेटा? उन्नीस सौ बानवे के संवैधानिक संशोधन के तहत या तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत जो है इनको दर्जा दिया गया। तो तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन मतलब उन्नीस सौ बानवे में पास किया गया और इसको जो है पूर्ण रूप से दर्जा उन्नीस सौ तिरानवे में मिल गया था। तो इन जो है उन तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत क्या बदलाव किए गए, जो कि आपने टेंथ क्लास में पढ़ा भी था बेटा, उन्नीस सौ बानवे या तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत स्थानीय स्तर पर की सरकार के अंतर्गत क्या बदलाव किया गया था, ये क्वेश्चन बन जाता है बेटा। तो आप क्या लिखेंगे? नंबर एक, पाँच वर्ष के पश्चात निश्चित अंतराल पर चुनाव कराए जाएंगे। मतलब हर पाँच वर्ष के बाद, हर पाँच वर्ष के बाद एक निश्चित अंतराल पर क्या करवाए जाएंगे बेटा? चुनाव कराए जाएंगे। पहला बदलाव। दूसरा, एक स्वतंत्र स्वतंत्र चुनाव आयोग चुनाव आयोग गठित किया गया, गठित किया गया, जो कि हमने आपको बताया था कि भाई जो चुनाव कराता है उसकी पूरी ज़िम्मेदारी किसकी होती है बेटा? चुनाव आयोग की होती है। तीसरा स्टेप, महिलाओं के लिए सीटें आरक्षित की गई स्थानीय स्तर पर। कितनी बेटा? तैंतीस परसेंट आरक्षण, ठीक है, महिलाओं के लिए तैंतीस परसेंट सीटें आरक्षित की गई, ये प्रावधान किया गया। चौथा, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति व अनुसूचित जनजाति के लिए सीटें आरक्षित की गई। और केंद्र सरकार, पांचवा स्टेप, केंद्र सरकार की शक्तियों को कम करते हुए क्या राज्य, केंद्र और राज्य सरकार की शक्तियों को, केंद्र व राज्य सरकार की शक्तियों को कम करते हुए क्या स्थानीय सरकार के महत्व को बढ़ावा देना। तो ये क्या था बेटा? तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत क्या बदलाव किया गया या उन्नीस सौ बानवे के संवैधानिक के अंतर्गत क्या बदलाव किए गए। ठीक है बेटा, नेक्स्ट लेते हैं स्थानीय शासन निकायों का महत्व के ऊपर बेटा। मतलब इन स्थानीय जो है शासन का क्या महत्व रहा है बेटा। सबसे पहले फर्स्ट स्टेप, स्थानीय शासन यदि मजबूत होता है तो हम देखते हैं हमारी लोकतंत्र की जो है की स्थिति भी क्या होती है, मजबूत होती है। क्योंकि बेटा हम देखते हैं स्थानीय स्तर पर जो है सभी लोगों को राजनीति में हिस्सा लेने की, लेने का अधिकार मिल जाता है। और जितना हम देखते हैं सत्ता को बंटवारा किया जाता है, सत्ता का विकेंद्रीकरण किया जाता है, उतना ही लोकतंत्र मजबूत होता है। स्थानीय सरकार शासन निकायों के अंतर्गत लोगों का, का रुझान बढ़ता है, तो इस प्रकार से स्थानीय शासन निकाय का फ़र्स्ट महत्व क्या है? लोकतंत्र क्या होता है? मज़बूत होता है। दूसरा स्टेप, स्थानीय शासन आम आदमी की सबसे नज़दीक का शासन होता है, क्योंकि इसमें बेटा हम देखते हैं आम आदमी भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता है और आम आदमी भी जो है राजनीति में जो हिस्सा लेता है। तो स्थानीय शासन से आम आदमी की जो है गरिमा को भी मद्देनज़र रखा जाता है। तीसरा स्टेप, स्थानीय शासन कारगर और जनहितकारी प्रशासन के लिए भी जो है एक महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट फोर्थ स्टेप, स्थानीय शासन स्थानीय लोगों को द्वारा, मैंने बताया ना बेटा, स्थानीय शासन स्थानीय लोगों के द्वारा जो है चलाया जाता है, आम लोगों के द्वारा, और इसलिए उन्हें अपनी समस्याओं के बारे में भी जो है जानकारी हासिल होती है। जैसे कि हम यहाँ पर देखते हैं बेटा, स्थानीय शासन में जो ग्राम के स्तर पर जो सरपंच चुना जाता है, तो सरपंच को अपने जो है गाँव की हर समस्या के बारे में जो है जानकारी होती है। तो इस प्रकार स्थानीय शासन में जो है हर नागरिक को या लोगों को अपने जो है क्षेत्र की हर समस्या के बारे में अवगत होता है और हर समस्या का जो है हल किया जाता है। स्थानीय शासन में होने वाले कार्य का सरोकार वहाँ की जनता के रोज़मर्रा की ज़िंदगी से जुड़ा होता है। मतलब स्थानीय शासन के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि जनता की जो विकास है वो एक प्रकार से आम जो है लोगों की ज़िंदगी से देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से स्थानीय शासन का ये क्या रहा बेटा, महत्व रहा। अब क्वेश्चन ये उठता है कि हमें स्थानीय शासन की आवश्यकता क्यों है। अभी तक हमने जो स्थानीय शासन का जो है महत्व के ऊपर बात की, तो अब बात करेंगे हम स्थानीय शासन की हमें आवश्यकता क्यों है। सबसे पहले लेते हैं बेटा स्थानीय शासन की इसलिए हमें आवश्यकता है क्योंकि लोकतंत्र को जो मजबूत करने के लिए हमें स्थानीय शासन की ही आवश्यकता होती है, क्योंकि लोकतंत्र तभी मजबूत होगा जब लोग बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, लोग अपने जो है अधिकारों के प्रति सचेत होंगे, लोकतंत्र अपने जो है मांगों के प्रति, अधिकारों के प्रति जो मांग उठाएँगे, तभी लोकतंत्र मजबूत होगा। और जिससे स्थानीय शासन के माध्यम से वो ऐसा जो है अधिक से अधिक राजनीति में जो है हिस्सा ले सकेंगे। नेक्स्ट, लोकतंत्र में अधिक से अधिक भागीदारी के लिए स्थानीय शासन चाहिए। मतलब लोकतंत्र में हम देखते हैं लोग किस प्रकार से अधिक से अधिक भागीदार हो सकेंगे, गाँव के स्तर पर, ब्लॉक के स्तर पर, जिला के स्तर पर। वो एक मंच स्थानीय शासन ही है जिसके ज़रिए लोग अधिक से अधिक हिस्सेदारी या भागीदारी ले सकते हैं। लोगों की सबसे अधिक समस्या स्थानीय स्तर के होते होते हैं और जिस स्थानीय स्तर पर ही अच्छे ढंग से सुलझाया जा सकता है। हम देखते हैं लोगों की जो समस्या रहती है वो स्थानीय स्तर की ही रहती है और स्थानीय स्तर के माध्यम से ही अच्छे ढंग से सुलझाया जा सकता है। अतः अच्छे लोकतंत्र की में अच्छा लोकतंत्र तभी बन सकता है जब शक्तियों का विकेंद्रीकरण हो, जो कि मैंने आपको बताया सत्ता का विकेंद्रीकरण क्या होता है, सत्ता का बंटवारा ही सत्ता का विकेंद्रीकरण कहलाता है। लोकतंत्र उतना ही जब मजबूत होता है जब शक्ति को बांट दी जाती है। तो इस प्रकार से लोकतंत्र के अंदर शक्तियों का बंटवारा जरूरी है और जब हम शक्तियों का बंटवारा करते हैं तो हम देखते हैं केंद्र, राज्य और स्थानीय स्तर पर जो है शक्तियों को बांटते हैं। तो ये इसलिए भी स्थानीय शासन व्यवस्था की हमें आवश्यकता होती है। तो ये बेटा हो गया क्वेश्चन यहाँ पर, स्थानीय शासन की हमें क्यों आवश्यकता है। नेक्स्ट, स्थानीय शासन के हम हमें क्या लाभ हैं? तो स्थानीय शासन के लाभ की अगर हम बात करें तो बेटा स्थानीय शासन के लाभ के ऊपर अब हम बात करेंगे। सबसे पहले लेते हैं सरकार का कार्यभार कम होता है। भाई स्थानीय शासन के माध्यम से क्या होता है, जो सरकार है उसका कार्यभार कम होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है मतलब शक्ति बांट दी जाती है। जैसे हम देखते हैं पूरे जो है देश पर शासन कौन करती है, केंद्र सरकार काम करती है, केंद्र सरकार काम करती है बेटा। और फिर राज्य स्तर पर कौन सी सरकार काम करती है, राज्य सरकार काम करती है, ठीक है बेटा। और स्थानीय स्तर पर कौन काम करती है, स्थानीय सरकार काम करती है। और स्थानीय सरकार के अंतर्गत भी हम देखते हैं सत्ता को बांट दिया जाता है। तीन त्रिस्तरीय व्यवस्था है, जैसे ग्राम स्तर, ग्राम के स्तर पर हमने आपको बताया ग्राम पंचायत, ठीक है। ब्लॉक के स्तर पर हमने आपको बताया ब्लॉक के स्तर पर जो है पंचायत समिति, और जिला के स्तर पर हमने आपको बताया जिला परिषद। तो इस प्रकार से क्या हुआ, जो है प्रत्येक आधार पर कार्य पर कार्य है वो बढ़ जाता है और कार्यभार कम हो जाता है और उनके समय व शक्ति की भी बचत हो जाती है। तो पहला स्थानीय शासन का ये लाभ है। दूसरा अगर हम बात करें तो स्थानीय शासन में लोगों को स्वयं अपने कार्यों की देखभाल या प्रशासन या प्रबंध का सुअवसर मिल जाता है और प्रत्येक अपनी ज़िम्मेदारी की जो है सही ढंग से निभाने में सफल हो पाता है। तो ये भी फ़ायदा है। तीसरी बात अगर हम करें तो स्थानीय स्तर पर आपसी संबंधों में क्या होता है बेटा, सुधार आता है। स्थानीय स्तर पर क्या होता है, आपसी संबंधों में सुधार आता है। फोर्थ, स्थानीय निकायों द्वारा नवीन योजनाओं की अच्छी जानकारी भी प्राप्त होती है। पांचवा हम देखते हैं स्थानीय समस्याओं का समाधान कम खर्च व कम समय में कर पाते हैं। इसी के साथ साथ स्थानीय शासन का अर्थ है स्थानीय लोगों द्वारा स्वयं अपना शासन चलाना। हम देखते हैं स्थानीय स्तर पर जो शासन जो है लोगों के द्वारा ही चलाया जाता है, क्योंकि गाँव के ही लोग जो है अपने शासन को स्वयं संभालते हैं और स्वयं चलाते हैं। इसके साथ स्थानीय शासन के निर्वाचित निकाय जो है अठारह सौ बयासी के बाद में जो है वास्तव में आए। यहाँ तक कि महात्मा गांधी ने भी जो है क्या सत्ता के विकेंद्रीकरण के लिए ग्राम पंचायतों को क्या मजबूत करने के लिए और स्वावलंबी बनाने के लिए जोर दिया। तो आपसे पूछा जाए किसने सत्ता का विकेंद्रीकरण के लिए ग्राम पंचायत को मजबूत और स्वावलंबी बनाने के पर जोर दिया, तो आपका आंसर क्या होगा, महात्मा गांधी। और सत्ता का विकेंद्रीकरण मैंने आपको बता दिया बेटा, सत्ता को बांटना क्या भिन्न भिन्न स्तर पर, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार। स्थानीय सरकार में क्या आ जाते हैं बेटा, हम देखते हैं ग्राम पंचायत, ब्लॉक समिति और जिला परिषद। तो इस प्रकार महात्मा गांधी ने सत्ता का विकेंद्रीकरण को जो है बांटा और उनका मानना था कि तभी जो है ग्राम पंचायत मजबूत हो सकती है, वह अपने आप में क्या हो सकती है, स्वावलंबी बन सकती है। और यहाँ तक कि स्वयं को जो है स्वावलंबी बनाने पर महात्मा गांधी जो जोर डालते थे। इसके बाद में तो बेटा ये एक डायग्राम आप देखेंगे अब। त्रिस्तरीय ढांचा तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत जो है त्रिस्तरीय ढांचा तैयार किया गया। इसको आप एक डायग्राम के माध्यम से दर्शा भी सकते हैं। जैसे कि बेटा प्रथम पायदान, प्रथम पायदान में जैसे कि ग्राम सभा जिसको हम कहते हैं ग्राम पंचायत। द्वितीय पायदान पर जैसे कि ब्लॉक समिति, पंचायत समिति जिसको कह सकते हैं हम। तृतीय पायदान पर जिला पंचायत, जिला परिषद। तो त्रिस्तरीय ढांचा अब सभी प्रदेशों में पंचायत राज्य व्यवस्था का त्रिस्तरीय ढांचा है। और चुनाव के अंतर्गत अगर हम बात करें तो पंचायती राज संस्थाओं को तीन स्तरों के चुनाव सीधे जनता करती है और हर निकाय की अवधि क्या होती है बेटा? पाँच साल की होती है। और अगर हम आरक्षण की बात करें तो महिलाओं के लिए जैसे मैंने आपको बताया एक तिहाई सीटें आरक्षित और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए भी उनकी जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण का प्रावधान किया जाता है। महिला भी इस प्रकार से आरक्षण का फ़ायदा उठाते हुए जो है सरपंच के पद पर जो है पहुँची है और सरपंच के पद पर कार्यभार काम करती नज़र आती हैं। भारत के अनेक प्रदेशों की आदिवासी जो जनसंख्या वाले क्षेत्रों में तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन प्रावधान से दूर रखा गया, परंतु सन उन्नीस सौ छियानवे में एक अलग कानून बना, बनाकर जो है पंचायती राज के प्रावधानों में इन क्षेत्रों को भी शामिल कर लिया गया। ये तो बेटा ग्राम के स्तर पर हमने आपको बताया तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत, और चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत क्या शहरी जो स्थानीय शासन से नगर पालिका और नगर परिषद की जो व्यवस्था की गई। चौहत्तरवें संशोधन अधिनियम में प्रमुख शहरों जैसे दिल्ली है, कोलकाता है, मुंबई है, मद्रास है, अन्य शहर में नगर पालिका और नगर निगम का जो प्रावधान किया गया। किसके अंतर्गत बेटा? चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के तहत। और प्रत्येक नगर निगम के लिए कि सभी वयस्क मतदाताओं द्वारा चुनी गई एक सामान्य परिषद होती है। इन चुने हुए सदस्यों को पार्षद या काउंसलर कहते हैं। पूरे नगर निगम के चुने हुए सदस्य अपने एक नगर निगम का अध्यक्ष का चुनाव करते हैं, जिसे क्या कहा जाता है? नोट करना बेटा, एक नंबर में पूछा जा सकता है, महापौर या मेयर।
मेयर। मतलब पूरे नगर निगम के चुने हुए सदस्य अपने एक नगर निगम अध्यक्ष का चुनाव करते हैं तो नगर निगम के अध्यक्ष को क्या कहेंगे हम? महापौर या मेयर कहेंगे। क्लियर? इसी के साथ साथ चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के अनुसार प्रत्येक नगर निगम या नगर पालिका या नगर पंचायत का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष ही होता है। और नगर निगम, नगर पालिका या नगर पंचायत के भंग होने पर छः माह के अंदर चुनाव करवाना अनिवार्य होता है। इसमें बेटा राज्य चुनाव आयुक्त, प्रदेशों के लिए यह जरूरी है कि वे एक राज्य चुनाव आयुक्त नियुक्त करें। इस चुनाव आयुक्त की जिम्मेदारी पंचायती राज संस्थाओं के जो है चुनाव कराने की होगी। और राज्य वित्त आयोग, प्रदेशों की सरकार के लिए ज़रूरी है कि वो हर पाँच वर्ष पर एक प्रादेशिक वित्त आयोग बनाए। यह आयोग प्रदेश में मौजूद स्थानीय शासन के अंतर्गत आर्थिक स्थिति की जानकारी रखेगा। यदि हम शहरी इलाकों की बात करें तो ऐसे इलाके में कम से कम पाँच हज़ार की जनसंख्या हो और कामकाजी पुरुषों में कम से कम पिचहत्तर प्रतिशत खेती बाड़ी से अलग काम करते हों और जनसंख्या घनत्व कम से कम 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। विशेष अनेक रूपों में चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन में तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन का दोहराव है, लेकिन यह संशोधन शहरी क्षेत्रों से संबंधित है। मतलब चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के सभी प्रावधान मसलन प्रत्यक्ष चुनाव, आरक्षण विषयों का हस्तांतरण और प्रादेशिक चुनाव आयुक्त और प्रादेशिक प्रादेशिक वित्त आयोग चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन में शामिल है तथा नगर पालिकाओं पर लागू होते हैं। इसके बाद में बेटा उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर 2016 इस अवधि के दौरान हम देखते हैं स्थानीय निकायों का चुनाव कम से कम चार या पाँच बार हो चुके हैं। स्थानीय निकायों के चुनाव के कारण निर्वाचित जनप्रतिनिधियों की संख्या में निरंतर भारी बढ़ोतरी हुई है और उससे क्या महिलाओं की जो है शक्ति बढ़ी है, यहाँ तक कि लोग अधिक से अधिक भागीदार हुए हैं, लोकतंत्र अधिक से अधिक मजबूत बना है। विषयों का स्थानांतरण के ऊपर हम देखते हैं बेटा संविधान के संशोधन ने उनतीस विषय को स्थानीय शासन के हवाले किया है। ये सारे विषय स्थानीय विकास और कल्याण की ज़रूरतों से संबंधित होते हैं। अब हम एक डायग्राम के माध्यम से यहाँ पर स्थानीय के जो है विषय की बात करेंगे। जैसे कि यहाँ पर दर्शाया गया है। कौन सी सूची में बेटा? ग्यारहवीं अनुसूची में। देखो बेटा, हमारे जो है भारतीय संविधान में कितने अनुसूचियां हैं? बारह अनुसूचियां हैं। बारह अनुसूचियों में से ग्यारहवीं अनुसूची में किसका वर्णन किया गया है? स्थानीय शासन के विषय का जो है वर्णन किया गया है। और स्थानीय शासन के जो है विषय की अगर हम बात करें तो जैसे कि स्वास्थ्य एवं परिवार से संबंधित, पेयजल से संबंधित, सड़कों से संबंधित, ग्रामीण विकास से संबंधित, लघु उद्योग से संबंधित, सिंचाई से संबंधित, कृषि से संबंधित, बाजार एवं मेले से संबंधित, विद्युतीकरण के संबंधित, ठीक है, रोजगार से संबंधित, ये सभी जो है इसके विषय होते हैं, जिसका वर्णन ग्यारह जो है ग्यारहवीं अनुसूची में वर्णन किया गया। टोटल कितनी अनुसूचियां हैं? बारह अनुसूचियां हैं। तो ये आप डायग्राम बना सकते हैं अपनी नोटबुक में। अगली बात हम करते हैं स्थानीय शासन की जो है समक्ष समस्याओं के बारे में। समस्या क्या रहती है बेटा? धन का अभाव रहता है, जनता का जागरूक न होना, ये भी समस्या रहती है स्थानीय स्तर पर। वित्तीय मदद के लिए सरकारों पर निर्भर रहना पड़ता है, जैसे केंद्र सरकार, राज्य सरकार पर निर्भर रहना पड़ता है। आय से अधिक खर्च देखने को मिलता है स्थानीय स्तर पर। तो ये सभी क्या है स्थानीय शासन की कुछ समस्याएं हैं। तो बेटा इस वीडियो के माध्यम से मैंने स्थानीय शासन से संबंधित जो क्वेश्चन आपको करवाए वो सभी क्वेश्चन आप अपनी नोटबुक में राइट करेंगे। जो डायग्राम बनाए हुए हैं उन डायग्राम को भी अपनी नोटबुक में बनाएंगे। और बेटा ये मैंने स्थानीय शासन से संबंधित जो है जो जो टॉपिक आपको समझाए, I hope आपके समझ में आ गए होंगे। इन सभी टॉपिक से संबंधित जो क्वेश्चन बनते हैं उन क्वेश्चनों को आप फेयर नोटबुक में राइट करेंगे, लर्न करेंगे। Okay, nice talking to you बेटा, थैंक यू.